इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम प्लेयर को अनलॉक कैसे कर सकते हैं 2K Cricket Game में। जी हाँ, बहुत ही सिंपल है। हमें इसको अनलॉक करने के लिए कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे हम कॉमन पैक पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम ओपन नाउ पे क्लिक कर देते हैं। एक कॉमन पैक में हमें 9 से 10 कार्ड देखने के लिए मिलता है या फिर 8 या 9 कार्ड इजीली देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप एक कॉमन पैक ओपन करते हैं, आपको 18 डायमंड इन्वेस्ट करना होता है और इसमें आपको 8 से 9 कार्ड देखने के लिए मिलते हैं अलग-अलग प्लेयर के अलग-अलग नाम से। जी हाँ, उसके बाद हम एक और अनलॉक कर लेते हैं कॉमन पैक को 18 डायमंड देकर। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं अनलॉक पे और फिर से हम क्या करते हैं, 18 डायमंड देके एक और कॉमन पैक ओपन कर लेते हैं। देख लीजिए, ओपन नाउ पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ से फिर से हमें 8 या 9 कार्ड देखने के लिए मिल जाएगा अलग-अलग प्लेयर के नाम से। और एक प्लेयर को अनलॉक करने के लिए कम से कम हमारे पास 8 कार्ड होने चाहिए एक प्लेयर को अनलॉक करने के लिए। अब हम चल चलते हैं प्लेयर में। यहाँ पे अब देखिए इतने सारे प्लेयर हमारे पास अनलॉक है और यहाँ पे मैं आपको आरव को और साहिल को अनलॉक करके दिखाता हूँ। अलग-अलग प्लेयर को मैं अनलॉक करके इजीली दिखा देता हूँ। तो आरव को अगर हम आरव पे यहाँ पे क्लिक करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास 11 कार्ड है, तो हम अनलॉक पे क्लिक करते हैं। 8 कार्ड चाहिए लेकिन हमारे पास 11 हैं। अब हम 100 वाले पे क्लिक कर देते हैं, 100 कॉइन पे। तो यहाँ पे हमारा आरव अनलॉक हो चुका है, यहाँ पे देख लीजिए ईजिली। अब मैं आपको साहिल को भी अनलॉक करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे पास इसके लिए भी 8 कार्ड है ईजिली। और फिर से हम 100 कॉइन पे क्लिक करते हैं तो हमारा साहिल भी अनलॉक हो गया है। तो इस तरह से हम ईजिली किसी भी प्लेयर को अनलॉक कर सकते हैं। आपको बस कार्ड की ज़रूरत होनी चाहिए। कार्ड आपको फ्री में भी देखने के लिए मिलता है और कॉमन पैक में डायमंड के ज़रिए आप ख़रीद भी सकते हैं और डायरेक्ट पैसे से भी खरीद सकते हैं। जी हाँ, तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो प्लेयर को अनलॉक करने के लिए बस आपको कार्ड ख़रीदना होगा। कार्ड जैसे ही आपके पास हो जाएगा आप इजीली किसी भी प्लेयर को अनलॉक कर सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.